नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
इस प्रश्न को देखिए, यहाँ पे क्या कहा है कि फलन x sin x स्क्वायर का x के सापेक्ष समाकलन कीजिए। यहाँ पे आपको फलन दिया है x sin x स्क्वायर और आपको समाकलन करना है x के सापेक्ष, ठीक है? तो हम इसको किस प्रकार से लिख सकते हैं? I बराबर समाकलन x sin x square dx, ऐसा ही लिखेंगे। अब ये बताइए, यहाँ पे ये थोड़ा सा संयुक्त फलन बन रहा है, तो संयुक्त फलन में आपको क्या करना पड़ता है? आपको पहले ये कोशिश करनी है कि एक ऐसा फलन ढूंढे जिसका अवकलन वहां पे दिख रहा हो। तो क्या कोई फलन आपको ऐसा मिल रहा है जिसका अवकलन यहाँ पे दिख रहा है आपको? आप यहाँ पे ढूंढने की कोशिश करेंगे कि कौन सा फलन आपको परेशान कर रहा है। आप देख रहे हैं कि एक्स स्क्वायर यहाँ पे थोड़ा सा परेशान कर रहा है आपको, तो आप यहाँ पे एक्स स्क्वायर को t ले लेंगे, ठीक है? तो इससे आपको क्या मिलेगा, टू एक्स डी एक्स बराबर डी टी। अब यहाँ पे देखिए एक्स डी एक्स का मान नहीं मिल जाएगा हमें डी टी की टर्म्स में, है ना? तो हम यहाँ पे इस i को क्या लिख सकते हैं? आप लिखेंगे i बराबर समाकलन sin x स्क्वायर को क्या लिया था हमने, t, और ये जो x dx है इसका मान क्या आएगा, ये 2 यहाँ पे डिवाइड में आएगा, तो इसको आप लिखेंगे dt बाय टू। ऐसा ही करते हैं। अब तो ये बिल्कुल सरल प्रश्न बन गया। वन अपॉन टू को आप इस समाकलन से बाहर ले लोगे तो ये आएगा वन अपॉन टू समाकलन साइन टी डी टी, और साइन टी का समाकलन क्या होता है जल्दी से बताइए। साइन टी का समाकलन होता है कॉस टी। क्या मैंने सही लिखा?
माइनस कॉस टी होएगा ना? बिल्कुल सही। यहाँ पे साइन टी का अवकलन होता है प्लस का कॉस टी, लेकिन साइन टी का समाकलन माइनस का कॉस टी होता है। तो यहाँ पे आएगा माइनस कॉस टी और इसमें एक नियतांक भी आएगा सी। तो आई का मान क्या आया आपके पास? आई मतलब इसका जो समाकलन आया, इसका मान आया minus one upon two cos t plus c. ये आया इसका समाकलन। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि जो ये एक बटा दो है, ये सबके समाकलन के साथ था। तो यहाँ पे तो इस प्रकार से आना चाहिए था, minus cos t plus c. तो ये कैसे किया हमने? वन अपॉन टू कहाँ गया? आप जानते हैं कि जब वन अपॉन टू को अंदर गुणा करेंगे तो ये होगा minus one upon two cos t plus one upon two of c. और ये पूरा क्या है? कांस्टेंट ही तो है। किसी भी एक कांस्टेंट में वन अपॉन टू भी एक कांस्टेंट है। किसी दूसरे कांस्टेंट के गुणा करवाएँगे तो रिज़ल्ट क्या मिलेगा? एक कांस्टेंट ही तो मिलेगा। तो इस वजह से यहाँ पे वन अपॉन टू लिखना ज़रूरी नहीं है और हमने इसको सिर्फ़ सी ही कंसीडर किया। ठीक है? इस प्रश्न को देखिए, यहाँ पे आपको एक फलन दिया है और इस फलन का x के सापेक्ष समाकलन करना है। ठीक है? तो पहले तो हम इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, i बराबर x log x whole square. ये बताइए, इस प्रकार के समाकलन में हमें क्या करना होता था? हमें एक फलन लेना होता था जो हमें परेशान कर रहा है या जो हमें डरा रहा है, और हमें देखना था कि उसका अवकलन वहाँ पे मिल रहा है या नहीं मिल रहा है है ना? तो यहाँ आप देख रहे हैं कि दो फलन की बात की जा रही है, एक x की और एक log x की। तो यहाँ पे आपको log x का अवकलन तो नहीं मिल रहा है, और अगर x को आप देखते हैं तो x का अवकलन dx तो है, लेकिन इसको t लेकर कोई फ़ायदा नहीं है। आप देखिए, अगर x को आपने t ले लिया तो ये हो जाएगा log t स्क्वायर और ये हो जाएगा dt। पूरा का पूरा फलन तो वैसा का वैसा है, ये तो सरल हुआ ही नहीं। तो यहाँ पे x को t लेके तो कोई फ़ायदा है नहीं, और अगर log x को t लेंगे तो यहाँ पे वन अपॉन एक्स हमें मिल नहीं रहा है, तो कोई भी एक ऐसा फलन नहीं है जो बदल पा रहा हो। तो अब क्या करेंगे, आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो दो फलन है ये किसमें है, गुणा में है, और आपने एक खंडशः समाकलन पढ़ा था। क्या होता था उसमें? उसमें अगर आपके पास कोई दो फलन u और v गुणा में है और उनका आपको समाकलन करना है तो क्या होता था, पहला फलन दूसरे का समाकलन माइनस पहले का अवकलन दूसरे का समाकलन और उस पूरे का होल समाकलन। यही सूत्र होता था। ये सूत्र कौन सा है? खंडशः समाकलन का सूत्र।
राइट, याद आ रहा है आपको? तो यही सूत्र हम यहाँ पे लगा के देखते हैं, क्योंकि दो फलन हमारे पास है, इसको हम एफ एक्स बोल सकते हैं और इसको हम जी एक्स बोल सकते हैं, या यू वी, जिस प्रकार से भी आपने सूत्र याद किया है उस प्रकार से हम इसको मान लेंगे और फिर हम इसका समाकलन करेंगे। लेकिन ये कैसे डिसाइड करते थे हम खंडशः समाकलन में कि कौन सा फलन पहला होगा और कौन सा फलन दूसरा? आपको याद होगा हमने एक रूल बताया था आई लेट का, है ना? आई लेट मतलब यहाँ पे आई होता था त्रिकोणमितीय, आई होता था इनवर्स के लिए मतलब कि त्रिकोणमितीय फलन, एल होता था लॉग के लिए मतलब लघुगणकीय फलन, ए होता है अलजेब्रा के लिए मतलब बीजगणितीय फलन, टी होता है ट्रिग्नोमेट्री मतलब त्रिकोणमितीय फलन, और ई होता है एक्सपोनेंशियल फंक्शन मतलब कि चरघातांकी फलन, राइट। तो इसी सीक्वेंस में हम यहाँ पे फलन लेते हैं। हमें यहाँ पे दो फलन पता है, एक है x जो कि एक बीजगणितीय फलन मतलब कि एल्जेब्राइक फंक्शन है, और दूसरा log x मतलब कि लघुगणकीय फलन मतलब लॉगरिथमिक फंक्शन। तो अब ये बताइए a और l में से इस आई लेट में कौन पहले आ रहा है और कौन बाद में? आप देख रहे हैं कि a और l यहाँ है, इनमें से L पहले आ रहा है और A बाद में आ रहा है। इसका मतलब ये जो लॉग वाला फंक्शन है वो हमारा पहला फलन होगा और जो एल्जेब्रिक वाला फंक्शन है वो हमारा दूसरा फलन होगा। तो log x को आप यहाँ पे पहला फलन लेंगे और x को दूसरा फलन लेंगे और यही लेके आप इसमें खंडशः समाकलन का ये सूत्र लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पहला फलन माना है log x के वर्ग को और दूसरा फलन लिया है x को। यहाँ पे हम खंडशः समाकलन का प्रयोग करेंगे जिसमें f x into g x होता है एफ एक्स समाकलन g x minus d by d x of f x समाकलन जी एक्स और इस पूरे का समाकलन। इस सूत्र का हम यहाँ पे प्रयोग करेंगे तो हमें i का मान क्या मिलेगा, एफ एक्स का मान आ जाएगा log x square समाकलन जी एक्स मतलब x का समाकलन minus d by d x of f x मतलब d by d x of log x square समाकलन जी एक्स मतलब कि x, x का समाकलन और इस पूरे का होल समाकलन। इसको हल करेंगे तो यहाँ आपको मिलेगा log x whole square, x का समाकलन क्या होगा x square by two minus d by d x of log x। बताइए इसका अवकलन करके क्या मिलेगा, two log x upon x, यही होगा।
और x का समाकलन x स्क्वायर अपॉन टू। अब इस पूरे का हमें समाकलन करना है, ठीक है? तो इसको आप थोड़ा हल करके लिख सकते हैं। X square upon two log x whole square minus समाकलन एक x से एक x कैंसिल, एक टू से एक टू कैंसिल, कितना बचेगा? X log x d x, right. अब इसका समाकलन हमें करना है आगे। इसका दोबारा समाकलन करके हमें क्या मिलेगा? ये होगा x square by two log x का होल स्क्वायर, ये तो ऐसा का ऐसा आएगा। यहाँ पे ये पहला फलन हो जाएगा और ये दूसरा फलन, तो माइनस इसे आप लिखेंगे पहला फलन, दूसरे फलन का समाकलन तो x का समाकलन होगा x square upon two minus पहले का अवकलन log x का अवकलन क्या आएगा वन अपॉन एक्स, और दूसरे का समाकलन x का समाकलन आएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू, और इस पूरे का फिर से समाकलन होगा, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं x square upon two log x square minus x square upon two log x minus एक x से एक x कैंसिल हो जाएगा, वन अपॉन टू बाहर ले लेंगे, फिर क्या बचेगा x, x का समाकलन क्या होगा x square upon two, right. सारा समाकलन हो गया और लास्ट में लिख देंगे प्लस सी। इसको और हल किया जा सकता है नहीं, तो बस इसको हम लिखेंगे x square upon two log x whole square minus x square upon two log x minus minus plus x square upon four plus c. ये आया हमारा आंसर, ठीक है। इस प्रश्न में कहा है कि योगफल की सीमा के रूप में आपको इसका समाकलन करके इसका मान निकालना है। अगर यहाँ पे ये ना दिया होता कि योगफल की सीमा के रूप में इसका मान निकालिए, तो आप यहाँ पे बहुत ही आसानी से इसका समाकलन कर लेते। X का समाकलन होता है एक्स स्क्वायर अपॉन टू और इसमें आप सीमा लगाते एक से दो, और फिर क्या होता पहले उच्च सीमा रखते तो फोर अपॉन टू माइनस निम्न सीमा रखते तो वन अपॉन टू, तो इसका मान आता थ्री अपॉन टू। तो ये तो आपको पता चल गया कि इसका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, थ्री अपॉन टू, राइट। अब हम इसका हल करेंगे योगफल की सीमा के रूप में। तो अब बताइए कि योगफल की सीमा के रूप में अगर हमें कोई फलन इस प्रकार से दिया है समाकलन a से b f x d x, तो क्या लिखते हैं इसको हम? यहाँ पे आप लिखते हैं limit n tends to infinite h।
F A plus F A plus H plus ऐसे चलते चलते कहाँ तक जाएँगे हम? F A plus N minus one H तक। ऐसा करेंगे। और यहाँ पे हम h की जगह वन अपॉन एन ले लेते हैं, क्योंकि n की सीमा लगाई है ना हमने। और h और n में संबंध क्या होता है? H बराबर होता है b minus A upon N ठीक है? A और b इसकी सीमाएँ होती हैं। तो ऐसा करते इस प्रश्न को शुरू करते समय हम पहले h का मान निकाल लेते हैं n के पदों में, जो कि हम यहाँ पे रखेंगे, ठीक है? तो h का मान कितना आएगा? ये आएगा h बराबर b, b का मान है टू माइनस ए का मान है वन अपॉन एन, तो कितना आ जाएगा वन अपॉन एन। तो यहाँ पे तो वन अपॉन एन ले ही लिया था, अब हम इसके मान रखते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा limit n tends to infinite one upon n F A का मान बताइए। यहाँ पे आपके पास एफ़ एक्स का मान है x के बराबर, तो एफ़ ए का मान क्या हो जाएगा? A के बराबर, plus F A plus H का मान हो जाएगा a प्लस एच के बराबर। इसके बाद आएगा F A plus two H, उसका मान हो जाएगा a प्लस टू एच के बराबर। और ऐसे चलते चलते हम यहाँ पे F A plus N minus one H का मान A plus N minus one H ही रख देंगे, है ना। और इसको और हल करोगे आप तो क्या मिलेगा? आप देख रहे हैं कि यहाँ पे अगर हम सारे ए को एक साथ ले लें तो यहाँ पे कितने ए आ रहे हैं? हमने यहाँ पे n माइनस वन पद लिए थे ना, तो एक से लेकर n माइनस वन तक ये वाले पद और एक पद ये वाला, तो कुल n पद हो गए। क्या हम इसको एन ए लिख सकते हैं? और इसमें से अगर हम h कॉमन ले लें तो क्या बचेगा? यहाँ पे वन प्लस टू प्लस इससे अगला होगा थ्री प्लस, ऐसा चलते चलते हम यहाँ पे n माइनस वन तक जा रहे हैं, राइट। अब इसको थोड़ा और हल करेंगे तो हम लिखते हैं limit n tends to infinite one upon n n a plus h, ये है प्राकृत संख्याओं का योग कितनी n माइनस वन तक। आप जानते हैं n प्राकृत संख्याओं का योग होता है n into n plus one upon two. हम यहाँ पे n माइनस वन प्राकृत संख्याओं का योग जानना चाहते हैं तो n की जगह पर लिखेंगे n माइनस वन, फिर यहाँ पे n minus one plus one हो जाएगा n अपॉन टू। तो इधर आप लिख सकते हैं n n minus one upon two, right. अब इस वन अपॉन एन को अंदर गुणा करें तो क्या मिलने वाला है हमें? आप देखेंगे कि वन अपॉन एन जब इससे गुणा होगा तो यहाँ बचेगा a plus h upon two n minus one, क्योंकि इस एन ने इस एन को कैंसिल कर दिया तो यहाँ h upon two n minus one बचा, ठीक है।
यहाँ पे हमने h का मान निकाला था, n के पदों में क्या था? वन अपॉन एन। हम अगर इसमें h का मान रख दें तो ये आएगा limit n tends to infinite a plus h की जगह रखेंगे वन अपॉन एन, तो ये हो जाएगा one upon two n n minus one. ठीक, तो इसको हल करके आपको मिलेगा limit n tends to infinite a plus one upon two, one upon n को यहाँ गुणा करोगे तो n से n कैंसिल, यहाँ बचेगा one minus one upon n को वन से गुना करोगे तो वन अपॉन एन। ठीक है, अब यहाँ पे हम लिमिट लगाते हैं तो लिमिट लगा के हमें मिलेगा, ये तो हो जाएगा a plus one upon two और वन अपॉन इन्फानाइट जीरो हो जाएगा तो वो जीरो हो जाएगा। तो हमारे पास आया a plus one upon two. ये किसका मान है? ये समाकलन वन से टू एक्स डी एक्स का मान है। यहाँ पे आपको a का मान और b का मान पता है। A का मान है वन और b का मान है टू। तो जब आप इसको हल करोगे तो a का मान यहाँ पे वन रखेंगे तो one plus one upon two कितना आ जाएगा? थ्री अपॉन टू। तो आ गया। तो ये जो थ्री अपॉन टू है ये इसी के समाकलन का हल है और हमने तो अपने दूसरे वाले मेथड से ये आंसर पहले ही निकाल लिया था, है ना। लेकिन अगर आपको विधि दी है क्वेश्चन में कि इस विधि से करो तो आपको प्रश्न को उसी विधि से हल करना पड़ेगा। यहाँ पे आप अपनी मर्जी से कोई और विधि नहीं यूज कर सकते, ठीक है। यहाँ पे आपको समाकलन करना है x tan x upon sec x plus tan x का, और इसका जो समाकलन है ये निश्चित है या अनिश्चित बताइए। ये एक निश्चित समाकलन है, राइट। तो जब भी कोई निश्चित समाकलन आता है तो आपका माइंड एकदम से आपसे कहता है कि यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कोई गुणधर्म यूज करना पड़ेगा। अब यहाँ पे हम कौन सा गुणधर्म यूज कर सकते हैं? आप देख रहे हैं कि इसकी सीमाएं जीरो से पाई है। जीरो से पाई वाली सीमा में आपने एक गुणधर्म पढ़ा है, जीरो से a f x d x बराबर समाकलन जीरो से a f a minus x d x. ये वाला पढ़ रखा है आपने। इसी का यूज करके हम इसका समाकलन करेंगे। तो अगर इसको आप आई के बराबर बोल रहे हो, ठीक है, तो हमें क्या मिलने वाला है, इस गुणधर्म का प्रयोग करके i बराबर हो जाएगा समाकलन जीरो टू पाई, इस x को हम कर देंगे पाई माइनस एक्स, टेन, इस x को भी कर देंगे pi minus x upon sec pi minus x plus tan pi minus x, और ये आया dx। ठीक है, इसको थोड़ा सा और हल करते हैं तो i बराबर हो जाएगा समाकलन zero to pi pi minus x tan pi minus x क्या होता है? माइनस टेन एक्स तो इस माइनस को बाहर ले लेते हैं और ये हो जाएगा tan x upon sec pi minus x क्या होता है? माइनस का सेक एक्स तो यहाँ लिखा माइनस सेक एक्स और tan pi minus x minus का टेन एक्स तो ये हो जाएगा minus tan x d x ठीक है इतनी बात? यहाँ से माइनस कॉमन लेके कैंसिल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा i बराबर समाकलन zero to pi pi minus x tan x और नीचे ये जो माइनस है कॉमन लेंगे इस पाई से इस माइनस से कैंसिल हो जाएगा तो नीचे आएगा sec x plus tan x और यहाँ dx अब हमें दो समीकरण मिल गई है, समीकरण एक और समीकरण दो। आप जानते हैं जब भी गुणधर्म लगाया जाता है तो अक्सर, हमेशा नहीं, अक्सर ऐसा होता है कि हमें इन दोनों समीकरणों का योग करना पड़ता है। तो यहाँ पे अगला स्टेप हम करेंगे समीकरण एक व दो को जोड़ने पर। दोनों को जोड़ने के बाद कुछ ना कुछ कैंसिल हो जाएगा और फिर हमारा जो समाकलन है वो इजी हो जाएगा। तो इस आई और आई को जोड़ के आया टू आई बराबर, दोनों में जो सीमाएँ हैं बराबर हैं तो हम लिखते हैं ज़ीरो टू पाई। नीचे देखिए दोनों का हर समान है तो नीचे हम लिख देंगे sec x plus tan x और यहाँ आएगा ऊपर x tan x plus pi minus x tan x. तो आप देख रहे हैं कि इसको जब आप हल करेंगे ना तो ये होगा x tan x plus pi tan x minus x tan x. तो x tan x से x tan x cancel हो जाएगा तो क्या आएगा? पाई टेन एक्स और यहाँ dx। इतना समझ गए आप? अब इसको और हल करने के लिए हम पाई को बाहर ले लेते हैं। ये आ जाएगा zero to pi tan x upon sec x plus tan x और फिर इसका परिमेयकरण करेंगे तो sec x minus tan x से ऊपर नीचे गुणा और भाग कर देंगे। राइट तो इसे हल करके हमें क्या मिलेगा? ये होगा पाई समाकलन zero to pi tan x sec x minus tan x upon a plus b a minus b का सूत्र यहाँ लगा देंगे तो नीचे क्या बनेगा? Sec square x minus tan square x और यहाँ पे dx। आपने सूत्र पढ़ रखा होगा one plus tan square x is equals to sec square x. तो इसको आप लिख सकते हैं sec square x minus tan square x बराबर एक, है ना? तो यही मान हम यहाँ पे लगाएँगे। तो इसका यही मान हम यहाँ रख देंगे तो मिलेगा क्या हमें? पाई समाकलन ज़ीरो टू पाई, ये रहेगा टेन एक्स को अंदर गुणा करके, जब टेन एक्स को अंदर गुणा करेंगे तो होगा tan x sec x minus, फिर इस टेन एक्स को टेन एक्स से करेंगे तो ये होगा टेन स्क्वायर एक्स और यहाँ डी एक्स ठीक है? अब आप जानते हैं कि ये पाई ऐसा कैसा आएगा, ये होगा zero to pi tan x sec x minus समाकलन ज़ीरो टू, यहाँ पे डी एक्स भी आएगा, पाई टेन स्क्वायर एक्स को आप लिख सकते हो sec square x minus one, तो sec square x d x यहाँ लेंगे, माइनस का वन यहाँ लेंगे, तो इस प्रकार से ये आ जाएगा। वो जो माइनस था इस माइनस के साथ गुणा होकर ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब जो इसको हल करके हमें मिलेगा वो आएगा टू आई का फाइनल मान। तो इधर से आपको मिलेगा pi tan x sec x का समाकलन क्या होता है, sec x minus sec square x का समाकलन tan x plus d x का समाकलन एक्स। इसमें आप सीमा लगाएँगे जीरो टू पाई। पहले आप उच्च सीमा लगाएँगे तो ये आ जाएगा sec pi minus tan pi plus pi, फिर माइनस निम्न सीमा तो ये आ जाएगा sec zero minus tan zero plus zero. अब इसके मान रखते हैं, ये पाई ऐसा कैसा आएगा, सेक पाई का मान होगा माइनस वन, टेन पाई होता है जीरो, इसको छोड़ देंगे और ये है प्लस का पाई, माइनस सेक जीरो का मान होता है प्लस वन और टेन जीरो भी जीरो होता है और ये जीरो। तो इधर आप देख रहे हैं minus one minus one minus two, इस पाई को अंदर गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा minus two pi plus pi square. ये तो आया टू पाई का मान। यहाँ से अगर हम आई का मान निकालेंगे तो दो यहाँ भाग में आ जाएगा, तो आपके पास उत्तर आएगा minus pi plus pi square by two. ये है इसका समाकलन।